नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Balmiki raj और आप देख रहे हैं technical Miki यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस लेसन में हम सीखेंगे कि हम टैली ओपन कैसे करते हैं और एक नई कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं और उस कंपनी में हम लेज़र एंट्री कैसे करते हैं और साथ ही साथ कुछ ट्रांजैक्शन को भी पास करके देखेंगे और सीखेंगे कि टैली में पेमेंट, रिसिप्ट और कॉन्ट्रा का एंट्री कैसे किया जाता है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन और जानते हैं कि company creation कैसे किया जाता है। और दोस्तों, अगर आपने पिछला लेसन नहीं देखा है जो कि टैली से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों का जिसमें हम लोगों ने जिक्र किया था, तो मैंने ऊपर आई बटन पे उसका लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक में क्लिक करके पिछली वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों, जो भी क्लास अभी होगा उसका जो है डिस्क्रिप्शन में आपका नोट्स मिल जाएगा, आप उस नोट्स को डाउनलोड कर लें और आप उस नोट्स को देख के प्रैक्टिस करेंगे तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। दोस्तों, लेसन के शुरुआत में टैली के आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, जिसमें से कि सबसे पहला ऑप्शन है एक्टिवेट योर लाइसेंस। दोस्तों, अगर हमने टैली को परचेज किया हुआ है, क्योंकि ये मार्केट में अवेलेबल है, आपको इसको ख़रीदना पड़ता है लाइसेंस के लिए, और लाइसेंस ख़रीदने का मेन पर्पस होता है कि आपको सभी डेट का यूज़ करना होता है। तो चूँकि हम यहाँ पे सभी डेट का यूज़ नहीं करेंगे, चूँकि हम एजुकेशनल पर्पस से सीख रहे हैं और हमें सिर्फ इसका प्रैक्टिस करना है टैली का और सिर्फ सीखने से मतलब है, तो हम यहाँ पे आ जाएंगे वर्क इन एजुकेशन मोड और यहाँ पे इंटर बटन प्रेस करेंगे। हमने जैसे ही इंटर बटन प्रेस किया, हमारे सामने कंपनी इन्फो का एक जो है इमेज आ गया है और यहाँ बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें से कि select company, login as a remote user, create company, backup and restore का ऑप्शन है। तो सबसे पहले चूंकि हमारे पास कोई कंपनी अभी बनी हुई नहीं है, तो सबसे पहले हम एक कंपनी क्रिएट करेंगे और आगे जो भी प्रैक्टिस होगा वो इसी कंपनी के अंदर होगा। दोस्तों, हमने यहाँ पर एक नोट्स बनाया हुआ है, आप इस नोट्स को फॉलो करेंगे। मैंने फिर एक बार मैंने फिर से बता देता हूँ कि डिस्क्रिप्शन पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा, इस नोट्स का आप डाउनलोड कर सकते हैं और इस नोट्स से आपको हेल्प मिलेगा प्रैक्टिस करने में। मैंने यहाँ अभी जो भी क्लास चलने वाला है वो सारा यहाँ पे नोट्स किया हुआ है, आप इस नोट्स को देख करके अपना प्रैक्टिस जारी रख सकते हैं और साथ ही साथ वीडियो को अच्छे से देख के समझ सकते हैं कि हमने क्या-क्या करना है। तो आइए चलते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम क्रिएट कंपनी वाले ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ पे इंटर कर देंगे। जैसे ही हमने क्रिएट कंपनी वाले ऑप्शन को इंटर किया है, हमारे सामने जो है वो company creation का एक पेज खुल गया है। हमें इस पेज में क्या-क्या फिल करना है, तो जो जो भी इम्पोर्टेंट फिल जो होगा वो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। आपको 1 से लेकर के 12 तक जो भी यहाँ ऑप्शन लिखा हुआ है आपको वो चूज करना है।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम यह देखेंगे का जो टेली जो होता है वो किस डायरेक्टरी पे सेव होता है। तो टेली जो है वो सी ड्राइव यूज़र यूज़र के अंदर एक फोल्डर मिलेगा पब्लिक और उसके अंदर tally E R P nine जो है वो स्टोर होता है। तो चलिए अब हम यहाँ पर डायरेक्टरी को हमने जान लिया। अब हम यहाँ पर अपने एक सुंदर सा कंपनी बनाते हैं ताकि आगे का जो भी प्रैक्टिस होगा वो हमने इसी पे करना है। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं Technical Miki लिमिटेड नाम से हमने एक कंपनी क्रिएट किया। अब यहाँ पर मेलिंग नेम हम सेम छोड़ देंगे, एड्रेस अगर हमें लिखनी हो तो हम एड्रेस टाइप कर देंगे, वरना हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। कंट्री वाले ऑप्शन पे आप देख सकते हैं यहाँ पर राइट हैंड साइड पे लिस्ट ऑफ कंट्री बहुत सारे कंपनी, अगर आप इंडिया में हैं तो आप इंडिया का ऑप्शन चूज करेंगे। उसके बाद हम इंटर करेंगे और स्टेट अपना चुनेंगे और इंडिया के अंदर जितना भी स्टेट होंगे वो सभी स्टेट का यहाँ पे लिस्ट में नाम दिख रहा है। आपका जो भी स्टेट है आप उस स्टेट को चुनाव करेंगे। जैसे कि मेरा स्टेट झारखंड में है तो हम यहाँ पर झारखंड सेलेक्ट कर रहे हैं। अब है पिन कोड, आप यहाँ पे जो भी पिन कोड देना चाहें, जो भी आपका एरिया पिन कोड होगा आप वो डाल सकते हैं। तो यहाँ चलिए हम कोई सा भी एक पिन कोड चूज कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन पे कोई सा भी फ़ोन नंबर टाइप कर देंगे, ठीक है, प्रैक्टिस के लिए। इसके बाद हम यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे, आप कोई सा भी मोबाइल नंबर टाइप कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर एक मोबाइल नंबर टाइप कर दिए। उसके बाद फैक्स का ऑप्शन है, आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। आप ईमेल वाले ऑप्शन को भी चाहे तो ब्लैंक आप छोड़ सकते हैं, बट मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अपना ईमेल आईडी टाइप कर देता हूँ ताकि आप इसे देखें और समझें कि हमने यहाँ पर कैसे टाइप किया। आप यहाँ पर अगर आपका कोई वेबसाइट है आपके बिजनेस से संबंधित तो आप वेबसाइट का नाम टाइप कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों फाइनेंशियल ईयर बिगनिंग्स फ्रॉम और बुक्स बिगनिंग फ्रॉम। तो दोस्तों कोई भी फाइनेंशियल ईयर जो स्टार्ट होता है वो एक अप्रैल से शुरू होता है। तो यहाँ पर हम एज ए इट ऐसा ही छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे एक चार दो हज़ार इक्कीस। आप कभी भी कंपनी क्रिएट करेंगे टेली में तो जो डेट होगा, starting date, book beginning date, वो एक चार दो हज़ार इक्कीस, बाईस, तेईस जो भी हो उसके हिसाब से लेगा, लेकिन एक चार से ही शुरू होगा जो मंथ शुरू होगा वो। तो चलिए यहाँ पर इसको ऐसे ही छोड़ देना है और हम बढ़ते हैं यहाँ पर टेली पासवर्ड। तो इस पासवर्ड वाले ऑप्शन को हम बाद में करेंगे, फिलहाल हम इसको ऐसे ही छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं। तो हमें क्या क्या भरना था हम एक बार चेक कर लेते हैं। इसको यस करने से पहले तो हमें हमने यहाँ पर कंपनी का नेम डाल दिया, मेलिंग एड्रेस डाल दिया, country, state, pin code, mobile number और ईमेल आईडी और फाइनेंशियल ईयर, ठीक है। इसके अलावा हमने यहाँ पर कोई सा भी ऑप्शन ऑन नहीं किया है। इसको जैसा ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा था हमने उसको वैसे ही छोड़ दिया है और इसको हम अब एक्सेप्ट कर लेते हैं। क्योंकि हमने यहाँ पे नोट्स पे जो जो आपको ऑप्शन को ऑन करना है यहाँ पर हमने लिखा है, है ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है कि आपका नाम भरना है कंपनी का, एड्रेस भरना है, state, pin number, telephone number या मोबाइल नंबर जो भी आप डालना चाहें, ईमेल और बाद बाकी इसको करेंसी सिंबल और ये सब फीचर को वैसा ही छोड़ देना है। तो चलिए हम इसी को फॉलो करते हैं नोट्स को और यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कंपनी नेम में Technical Miki लिमिटेड आ गया है और अब हम Technical Miki लिमिटेड कंपनी में वर्क शुरू कर चुके हैं। अब हमारे पास जो है वो एक नया ऑप्शन है gateway of Tally. Gateway of Tally मतलब टेली में जो भी हम वर्क करेंगे ये उसका रास्ता होगा, मतलब हम इसी रास्ते का इस्तेमाल करके टेली में आगे काम करेंगे। तो इसका नाम है गेटवे ऑफ टेली, शॉर्ट में हम इसको बोलते हैं जीओटी। <clears throat> ठीक है, अब यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि मास्टर्स है, ट्रांजैक्शंस है, यूटिलिटीज़ है और रिपोर्ट है। हम इन सारे ऑप्शन को एक एक करके धीरे धीरे जानेंगे। तो सबसे पहले अभी हमें ये जानना है कि हमने जो कंपनी बनाया है <clears throat> अब हम उसमें क्या करेंगे, कुछ लेजर इंसर्ट करेंगे, क्योंकि बिना लेजर के जो है वो कंपनी हम नहीं बना सकते हैं। तो दोस्तों अब हमें ये जानना ज़रूरी है कि लेज़र है क्या। तो दोस्तों जब हम कोई कंपनी क्रिएट कर रहे हैं तो इतना तो ज़रूर है कि कंपनी में हम कुछ ना कुछ पैसा तो इन्वेस्ट कर ही रहे होंगे। पैसे के साथ साथ हम कहीं से फर्नीचर भी लाए होंगे और बिजली का कनेक्शन लिए होंगे, एक स्टाफ भी हमने रखा होगा, हो सकता है हमने टेलीफोन कनेक्शन लिया है या फिर किसी से को पचास हज़ार या एक लाख रुपए उधारी में लिया हुआ है, या फिर हमने किसी को उधारी दिया हुआ है कंपनी खोलने से जस्ट पहले। ठीक है, तो उन सारा वो जो डाटा है, ठीक है, हमने क्या कंपनी में लेके आया है, उन सारे डाटा का यानी कि उसका जो रिकॉर्ड होगा उसी ही हम कहेंगे लेज़र। तो यहाँ हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पर कुछ लेज़र जो है आपके सुविधा के लिए यहाँ पे बना रखा है, आप एक बार इस लेज़र पे ध्यान देंगे। तो सबसे पहले हम अकाउंट इन्फो में आते हैं और यहाँ पर इंटर बटन प्रेस करते हैं और लेज़र पे एक बार फिर से इंटर बटन प्रेस करेंगे तो हमारे सामने तीन ऑप्शन आएंगे, पहला क्रिएट, दूसरा डिस्प्ले और तीसरा अल्टर का। तो हमें यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन का चुनाव करके हम एक नया लेज़र बना सकते हैं और उस बने हुए लेज़र को फिर हम डिस्प्ले से देखेंगे और अगर उसमें किसी प्रकार का मॉडिफिकेशन हम करते हैं तो वो मॉडिफिकेशन हम लोग अल्टर बटन प्रेस करके करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं डिस्प्ले ऑप्शन पे कि क्या पहले से कोई लेज़र बना हुआ है। तो जी हाँ, यहाँ पर पहले से दो लेज़र क्रिएटेड है, पहला है कैश और दूसरा है प्रॉफिट एंड लॉस। तो टेली सॉफ्टवेयर में कैश और प्रॉफिट एंड लॉस का जो लेज़र होता है वो बनाने का आवश्यकता नहीं पड़ता है, वो पहले से बना रहता है। हम इसे बस अल्टर बटन प्रेस करके इसमें जो भी अमाउंट होगा वो अमाउंट इसमें हम इंसर्ट करते हैं। तो चलिए हम पीछे आते हैं। पीछे लौटने के लिए हम स्केप बटन का इस्तेमाल करेंगे। स्केप बटन आपके कीबोर्ड में सबसे फर्स्ट बटन होता है कॉर्नर का लेफ्ट साइड में ई एस सी करके, उसे हम स्केप बटन कहते हैं। तो स्केप बटन प्रेस करेंगे और हम पीछे लौट जाएंगे।
और पीछे आने के बाद हम आएंगे क्रिएट पे और इंटर बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही हमने इंटर बटन प्रेस किया, आप यहाँ देख सकते हैं लेज़र क्रिएशन का ऑप्शन आ गया है और यहाँ पे लेज़र का नाम डालने का जो है कर्सर यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। तो चलिए हम लेज़र डालने से पहले एक बार नोट्स की ओर ध्यान देते हैं और देखते हैं कि हमें कौन सा कौन से लेज़र बनाने हैं। तो सबसे पहले नंबर पे है कैपिटल, उसके बाद जनरल रिजर्व, फिर कैपिटल रिजर्व और उसके बाद है प्रॉफिट एंड लॉस, और इस तरह से सारे लेज़र है। कुल मिला के 22 यानी 22 लेज़र हमने यहाँ पे लिख रखा है। तो चलिए एक एक करके हम सीखते हैं इन सारे लेज़रों को कैसे बनाया जाता है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहला लेज़र था हमारा कैपिटल का। तो चलिए यहाँ पर हम उस लेज़र का नाम लिख देंगे कैपिटल, और कैपिटल के बाद हम इंटर बटन प्रेस करेंगे और एक बार और इंटर बटन प्रेस करके हम आएंगे अंडर पे। दोस्तों अंडर का मतलब होता है ग्रुप, ठीक है। तो कैपिटल मेरा किस ग्रुप में आएगा, तो कैपिटल जो है वो मेरा कैपिटल ग्रुप में आएगा। तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं और इंटर मार के हम नीचे आते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, अभी हमें इन किन्हीं ऑप्शन को फिल नहीं करना है, हमें सीधा नीचे आना है और जहाँ पे लिखा हुआ होगा ओपनिंग बैलेंस, यानी हम कैपिटल में कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, मेरा ओपनिंग बैलेंस क्या है वो हम यहाँ पर इंसर्ट करेंगे। तो एक बार हम नोट्स की ओर फिर ध्यान देते हैं। तो यहाँ पर हमें कितना भरना है, तो 25 लाख, तो यहाँ पर हम भर देंगे 25 लाख और हम इंटर बटन प्रेस करके इसे सेव कर लेंगे। हम यहाँ पे कर लेंगे इसे accept, yes for save, no for no. तो इसे हम इंटर बटन करके सेव कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हमारा कैपिटल का एक लेज़र बन गया। वापस से हम नेक्स्ट लेजर को क्रिएट करते हैं। जनरल रिजर्व का एक लेज़र है और जनरल रिजर्व के अंडर क्या होगा, तो जनरल रिजर्व के अंदर होता है रिजर्व एंड सरप्लस, और यहाँ पर भरना है कुल टोटल 2 लाख का अमाउंट। तो दाहिने साइड जो लेजर है यहाँ पर हम आर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर हमको आसानी से मिल जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस का ऑप्शन। तो इसे हम चूज कर लेंगे और एक बार फिर हम यहाँ पर इसका ओपनिंग बैलेंस में आएंगे और इसका जो ओपनिंग बैलेंस है वो 2 लाख का है, इसे हम फिल कर देंगे और इसे भी हम इंटर मार के एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों हमने यहाँ पर दो लेज़र क्रिएट किया है। एक बार हम पीछे लौट के फिर से देखते हैं। तो पीछे लौटने के लिए हम इसके बटन प्रेस करेंगे और पीछे लौट जाएंगे और यहाँ डिस्प्ले से एक बार हम चेक कर लेते हैं कि हमने जो लेजर बनाए हैं अभी वो यहाँ शो कर रहा है या नहीं। तो हम देखेंगे यहाँ पर कि कैपिटल का लेजर जो बन चुका है और जनरल रिजर्व का भी लेजर यहाँ पे बन चुका है। यहाँ पर कैश और प्रॉफिट एंड लॉस पहले से बना हुआ था। तो चलिए हम वापस से लौटते हैं और एक एक करके हम सभी लेज़र को क्रिएट कर लेते हैं।
कैपिटल रिजर्व के अंडर रिजर्व एंड सरप्लस का ही ऑप्शन होगा और इसका जो अमाउंट है हम भर देते हैं। इसका अमाउंट था फाइव लाख्स और इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस का हमारे पास लेजर था, हमने यहाँ पर कैपिटल रिजर्व बनाया, अब प्रॉफिट एंड लॉस का है और प्रॉफिट एंड लॉस में कितना अमाउंट है तो साठ हज़ार। तो हमने अभी जाना है कि प्रॉफिट एंड लॉस टैली में पहले से बना रहता है तो उस लेज़र को हमें बनाने का ज़रूरत नहीं है। हम सिर्फ बैक लौटेंगे इसके बटन से और यहाँ पर अल्टर में आएंगे और इंटर करेंगे और यहाँ पर हम प्रॉफिट एंड लॉस वाले ऑप्शन पे आएंगे और इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इसका ऑलरेडी पहले से बना हुआ है, हमें सिर्फ यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस इसका डालना है। तो चलिए हम नीचे आते हैं और इसका ओपनिंग बैलेंस साठ हज़ार जो नोट्स पे हमने बनाया हुआ है उसे हम डाल के इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब चूंकि प्रॉफिट एंड लॉस का अमाउंट हमने इंसर्ट कर दिया है तो हम वापस से पीछे लौटेंगे और पीछे आने के बाद हम वापस से क्रिएट वाले ऑप्शन पे जाके नेक्स्ट ledger बनाएंगे। अब जो मेरा नेक्स्ट ledger है वो है लोन फ्रॉम आईसीआईसी। तो हम यहाँ पर लोन फ्रॉम आईसीआईसीआई, ये बैंक का नाम है आईसीआईसी, मतलब हमने यहाँ से लोन ले रखा है। और आप ये चीज़ याद रखें कि अगर हम टैली में एंट्री का ledger बना रहे हैं और तो उस ledger पे अगर हम हमने लोन किसी बैंक से लिया हुआ है तो उसका जो ग्रुप होगा यानी उसका जो अंडर होगा वो होगा सिक्योर लोन के कैटेगरी में वो आएगा। और अगर हमने किसी भी प्रकार का लोन किसी खास व्यक्ति से लेके रखा हुआ है तो उसका जो ग्रुप होगा यानी उसका जो अंडर होगा वो होगा अनसिक्योर लोन। ये आप हमेशा याद रखेंगे कि किसी बैंक से लोन लेना एक सिक्योर लोन लेना कहलाता है और किसी व्यक्ति से लोन लेना अनसिक्योर लोन कहलाता है। तो यहाँ पर हम जो है वो सिक्योर लोन वाले ऑप्शन को चुनेंगे, सिक्योर लोन्स। और सिक्योर लोन हमने कितना ले रखा है आईसीआईसीआई बैंक से, तो पाँच लाख का ले रखा है, तो हमने यहाँ पर पाँच लाख फिल करके एक्सेप्ट कर लिया। इसके बाद हमने लोन फ्रॉम पी तिर्की से लिया है कि ये पी तिर्की किसी व्यक्ति का नाम है, हमने इससे लोन लिया है। तो अभी हमने बताया कि ये किस कैटेगरी में जाएगा, तो ये जाएगा अनसिक्योर लोन, क्योंकि ये किसी व्यक्ति से लोन ले रहे हैं, कोई बैंक नहीं है, इसलिए ये अनसिक्योर लोन है। और इसका अमाउंट जो है हम यहाँ पर इंसर्ट कर देते हैं दो लाख, हमने इंसर्ट कर दिया। अब हमें एक बैंक ओवरड्राफ्ट बनाना है जो कि एच एस बी सी करके हमने लिखा हुआ है, एच एस बी सी। यहाँ पर हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। ऐसे करके हमने यहाँ पे लिख दिया H S B C overdraft. O D माने ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट क्या होता है तो इसके बारे में हमने पिछले क्लास में जिक्र किया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैंने ऊपर आई बटन पे लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, तब आपको ओडी का मतलब, ओवरड्राफ्ट का मतलब समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर हम ओवरड्राफ्ट डालेंगे बैंक ओवरड्राफ्ट अकाउंट पे, बैंक ओवरड्राफ्ट अकाउंट, और यहाँ पर इसको कुछ भी नहीं करना है, ऐसे ही छोड़ देना है। हम सीधा इसका ओपनिंग बैलेंस में पहुँचेंगे और इसका जो ओपनिंग बैलेंस होगा वो पचास हज़ार का होगा। तो ये पचास हज़ार डाल के हमने एक्सेप्ट कर लिया। ये मैं इसलिए फिल कर पा रहा हूँ क्योंकि हमने यहाँ पर ऑलरेडी इसको लिख रखा है, आप यहाँ देख सकते हैं पचास हज़ार। तो इसके बाद जो ledger है वो होगा मेरा भोला ट्रेडर का। तो यहाँ पर हम कर देते हैं भोला ट्रेडर्स, और भोला ट्रेडर्स को हम क्या करेंगे, सन्ड्री क्रेडिटर बनाएंगे, यानी कि हमने इससे कोई सामान खरीद खरीदा है या खरीदेंगे, जिसके लिए हम भोला ट्रेडर्स नाम का एक ledger क्रिएट कर रहे हैं सेंड्री क्रेडिटर के अंदर। तो इसका जो अमाउंट है वो हम यहाँ पर डालेंगे थर्टी टू थाउजेंड यानी बत्तीस हज़ार। और जैसे ही हम यहाँ पर इंटर प्रेस करेंगे तो चूंकि हमने यहाँ सेंड्री क्रेडिटर का ऑप्शन चुना है और हमने इसका ओपनिंग बैलेंस भी भर दिया है, इसका मतलब है कि हमने इनसे कुछ सामान जो है वो लिया हुआ है। और अगर हमने कुछ सामान लिया हुआ है तो उसका बिल क्या होगा, बिल नंबर क्या होगा वगैरह का ऑप्शन जैसे ही इंटर बटन प्रेस करेंगे यहाँ पर आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर आया बिल वाइज ब्रेकअप, यानी कि यहाँ पर जो बिल डेट है, बिल का क्या नाम है और उसमें कितना का अमाउंट था वो वगैरह यहाँ पे भरना है। तो इसके यहाँ क्या फिलअप होगा इसके लिए भी हमने यहाँ पे नोट्स में लिख रखा है ऑलरेडी आपको समझाने के लिए पहले से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भोला ट्रेडर्स करके इसका दो बिल है पहले से, एक एक दो हज़ार इक्कीस और बिल नंबर और क्रेडिट डे अमाउंट, यहाँ पर मैंने इसका दोनों बिल का जो है साथ साथ लिखा हुआ है। तो चलिए इस बिल को भी हम साथ ही साथ एंट्री कर देते हैं यहाँ पे। तो जैसा कि हम यहाँ पर डेट हमने लिखा था, हम वही डेट यहाँ पे फिल कर देना है और नेम में जो है वो बिल नंबर आपको प्रेस करना है। बिल नंबर हमने यहाँ पे लिखा हुआ है बीटी करके, ये बिल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए हम जैसा है नोट्स पे बनाए हैं आपको समझाने के लिए बिल्कुल सेम टू सेम डाल देते हैं। और यहाँ पर आपको वन मंथ लिखना है, वन मंथ टाइप कर देना है और यहाँ पर पंद्रह हज़ार और फिर नेक्स्ट बिल, नेक्स्ट बिल था इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस का और इसका जो बिल नंबर है वो है B T twenty twenty one two seventy six और यहाँ पर आपको टाइप कर देना है वन स्पेस मंथ, वन मंथ और यहाँ पर लेना है फोर्टीन थाउजेंड और बाकी का आपको वैसे ही छोड़ देना है और इसको सेव कर देना है। क्योंकि हमारे पास यहाँ पे दो बिल बनाने का हमने लिखा था और बाकी का जो होगा वो ऑन अकाउंट होगा, तो जो भी होगा यहाँ पे ऑन अकाउंट पे आ जाएगा।
और इसको हमको सेव कर देते हैं। तो ये इस प्रकार से भोला ट्रेडर का जो लेजर था हमने बना लिया। अब हम एक और लेजर बनाएंगे जिसका नाम होगा अमित ट्रेडर्स, और ये भी सैलरी क्रेडिटर के अंदर ही रखेंगे इसे हम, और इसका सिर्फ ओपनिंग बैलेंस और बिल भरेंगे। तो इसका जो ओपनिंग बैलेंस होगा वो होगा चालीस हज़ार का, हमने लिख रखा है तो चालीस हज़ार। अब इसका भी बिल का ऑप्शन आ गया, तो बिल हमने पहले से जो है वो इसका लिख रखा है, तो जो भी बिल हमने इसका पहले से लिख रखा है हम उस बिल को यहाँ पर फिल कर लेंगे कि हमने इससे भी जो है वो सामान इस तारीख को लिया हुआ है। जिस प्रकार से आपको एंट्री करके दिखाया जा रहा है, आप भी बिल्कुल अपने सिस्टम पे जो है जब भी बैठे तो इसी प्रकार से आप एंट्री करेंगे तो आपको टेली जो है वो step by step समझ में आता जाएगा। और क्लास के जब एंड होगा डे सिक्सटीन कंप्लीट होने के बाद, तो आप अच्छे से जो है वो टेली सॉफ्टवेयर को समझ पाएंगे। और मुझे पूरा विश्वास है कि आप टेली एक्सपर्ट के तौर पर कहीं भी काम कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आपको चाहिए होगा कि आप फुल टाइम टेली को प्रैक्टिस कर लें, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए, इसका तीन बिल है, तीनों बिल है, हम इसको यहाँ पे इंसर्ट कर देते हैं जल्दी से, आपको समझ में आया भी आएगा। तो चलिए हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब हम एक लेजर बना लेंगे ओएस सैलरी का। ओएस सैलरी का, ओएस मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। तो दोस्तों खास आप ध्यान से देखिए नोट्स को, तो यहाँ पर जब भी जहाँ हमने ओएस सैलरी लिखा है और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस लिखा है, वहाँ हमने एक स्टार का निशान लगा रखा है। उस स्टार निशान को हमने इसलिए लगाया है ये समझाने के लिए कि टेली में जो है वो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का ग्रुप जो है बना हुआ नहीं होता है। आप पूरे लिस्ट को देखेंगे तो कहीं भी आओ आपको आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का ग्रुप क्रिएट करना होगा, और टेली में कोई सा भी ग्रुप क्रिएट करने के लिए आपको अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना होता है। तो चलिए हम यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करते हैं, तो आप यहाँ देखिए ग्रुप क्रिएशन का एक ऑप्शन आ गया। अब हम यहाँ पर लिख देंगे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस लिखने के बाद हम इसका जो अंडर होगा वो डालेंगे करंट लायबिलिटी, क्योंकि जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, जो बकाया है, उसे देना हमारी लायबिलिटी है, तो इसे हम करंट लायबिलिटी ग्रुप में रखेंगे। चलिए हम यहाँ से इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इस प्रकार हमने जो है ओएस सैलरी के लिए आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस का एक नया ग्रुप क्रिएट किया, और ग्रुप क्रिएट करने के बाद जो है हम इसका सीधा ओपनिंग बैलेंस पे पहुंचेंगे। और ओएस सैलरी का ओपनिंग बैलेंस हमने लिख रखा है अट्ठाईस हज़ार, और इसे हम एक्सेप्ट करके सेव कर लेंगे।
इसके बाद हम बनाएंगे ओएस रेंट का एक ledger, ठीक है। ओएस रेंट, चूँकि ये ओएस है, आउटस्टैंडिंग है, तो इसके अंदर भी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसिव होगा। और टैली में चूँकि एक बार जो ग्रुप या जो भी ledger हम क्रिएट कर देते हैं वो हमें दोबारा ये इसका बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ा। तो सीधा हम पहुँचेंगे इसका ओपनिंग बैलेंस में, और जो रेंट का जो ओपनिंग बैलेंस होगा वो हमने लिख रखा है बारह हज़ार। इसके बाद हमें फिर एक ledger बनाना है ओएस ओएस इलेक्ट्रिसिटी बिल, और इसके अंदर भी आउट आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसिव होगा। और सीधा हम इसका एक्स ओपनिंग बैलेंस डाल देते हैं कि चार हज़ार का इसका ओपनिंग बैलेंस है। इसके बाद दोस्तों हम कुछ फिक्स एसेट बना लेते हैं जो कि मेरा एसेट कंपनी में होगा, जैसे कि फर्नीचर एंड फिक्सचर, मतलब कि हमने कुछ फर्नीचर भी बिजनेस में लगा रखा है जो कि मेरा फिक्स एसेट होगा। और फिक्स एसेट कितने का हमने फर्नीचर लगा रखा है, तो हमने कुल चार लाख का फर्नीचर अपने बिजनेस पे सेटअप कर रखा है। तो चलिए हम इसे भी एक्सेप्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमने बिजनेस में कुछ कंप्यूटर भी लगाए हुए हैं और कंप्यूटर भी फिक्स एसेट है मेरा, तो सीधा हम इसका ओपनिंग बैलेंस डाल देते हैं, यानी कि हमने कितने का डाला है, तो एक लाख बीस हज़ार का हमने जो है वो कंप्यूटर बिजनेस पे सेटअप किया है। इसके बाद हम कुछ मशीनरी का लिख लेते हैं कि हमने कुछ मशीनरी भी लगाया है और मशीनरी भी फिक्स एसेट के अंडर में आएगा। और इसका ओपनिंग जो बैलेंस है वो एक लाख पचास हज़ार, यानी कि डेढ़ लाख का हमने यहाँ पर मशीनरी लगा रखा है। और दोस्तों हमने यहाँ पर जो है वो कुछ इन्वेस्टमेंट भी किया है, कहीं पर पैसे जो है वो इन्वेस्ट भी किया है एनएससी नाम से, तो इसे हम डालेंगे एनएससी इन्वेस्टमेंट में। और इन्वेस्टमेंट कितने का डाला है हमने, तो एक लाख पचास हज़ार का हमने डाला है यहाँ पे, तो उसे भी हम यहाँ पर लिख लेंगे। एक लाख पचास हज़ार का हमने यहाँ पे डाला है, तो हमने यहाँ पे इसे लिख लिया। इसके बाद हम क्या है कुछ सेंड्री डेप्टर भी बनाएंगे, इसे भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों केस बनाने का ऑप्शन, तो ऑलरेडी टैली में जो है वो केस का बना रहता है, जैसे कि हमने पहले जिक्र किया। तो हम यहाँ पर बैक आए इसके बटन से और यहाँ पर अल्टर में आएंगे और अल्टर बटन में जाकर के केस का जो पहले से बना हुआ ledger है इस ledger को हम ओपन करेंगे और सीधा इसका ओपनिंग बैलेंस हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो इसका जो ओपनिंग बैलेंस है वो छिहत्तर हज़ार का होगा।
अब हम वापस से इसके बटन दबा के पीछे लौटेंगे और वापस से हम क्रिएट वाले ऑप्शन का चुनाव करेंगे और नेक्स्ट जो मेरा ledger बनेगा वो होगा सिटी बैंक, यानी कि हम एक और बैंक बना रहे हैं सिटी बैंक। मैंने एक इससे पहले भी जो बैंक बनाया था तो चूँकि उससे लोन लिया हुआ था तो उस पर काम नहीं करना था, हम काम जो करेंगे वो सिटी बैंक पे काम करेंगे। तो सिटी बैंक और इसका जो अंडर होगा वो होगा बैंक अकाउंट, ठीक है। तो बैंक अकाउंट हमने यहाँ फिल कर दिया और सिटी बैंक यानी कि सिटी बैंक में हमने टोटल कितना अमाउंट रखा है, तो टोटल हमने आठ लाख रुपया रखा है सिटी बैंक में, तो हम यहाँ पर आठ लाख भर के इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद हम एक और बैंक बना लेते हैं इलाहाबाद का, इलाहाबाद बैंक, ठीक है, इलाहाबाद बैंक, और इसे भी बैंक अकाउंट रखेंगे और इसका ओपनिंग बैलेंस हमने कितना डाल रखा है बैंक में, तो पाँच लाख, ठीक है, यहाँ पर पाँच लाख डाल रखा है और हम इसे सेव कर लेंगे। इसके बाद हम एक लास्ट जो ledger बनाएंगे वो प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का बनाएंगे, ठीक है, और इससे हम डालेंगे मिसलेनियस एक्सपेंस में, ठीक है। और ये प्रिलिमिनरी एक्सपेंस होता क्या है, तो <clears throat> बिजनेस शुरू करने से पहले जो है कुछ एक अकाउंट हम बना के रखते हैं कि बिजनेस में जो भी प्रॉफिट होगा या जो भी लॉस होगा थोड़ा मोड़ा तो हम यहीं से मैनेज करेंगे, ठीक है। जो भी लॉस होगा वगैरह का रिकवरी हम यहीं से करेंगे, इसलिए हम इसे पहले से एक खाता बना के रखते हैं इसके लिए, ठीक है, ताकि अचानक से ज़रूरत पड़ने पर कहीं हमें ढूंढना ना पड़े पैसा, ठीक है, इसका यूज कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हम भर देते हैं दो लाख पचास हज़ार। तो हमने यहाँ पर दो लाख पचास हज़ार रुपया रखा और सेव कर दिया। हमने यहाँ पर दोस्तों मशीनरी का जो एक ledger था, हम इसके बटन से पीछे लौटते हैं और मुझे लगता है कि हमने यहाँ पर जो है एक ज़ीरो कम लगाया है, तो चलिए उसे हम सुधार देते हैं। तो देखिए सुधारने के लिए हमने क्या किया, सुधारने के लिए हमने अल्टर ऑप्शन का चुनाव किया और अल्टर में जाने के बाद हम जाते हैं मशीनरी और यहाँ पर हमने एक ज़ीरो कम लगाया है। यहाँ पे जो है पंद्रह लाख का था टोटल। हम इसके बटन से पीछे आएंगे वापस से गेटवे ऑफ टैली में और हम इसका बैलेंस शीट देखेंगे, बैलेंस शीट, ठीक है। चूँकि नोट्स पे हमने इसका बैलेंस भी सेट करके रखा है कि आपको इकतालीस हज़ार सॉरी इकतालीस लाख छब्बीस हज़ार रुपया बैलेंस शीट में बैलेंस दिखना चाहिए और डिफरेंस इन ओपनिंग बैलेंस में दो लाख का डिफरेंस दिखना चाहिए। तो चलिए हम इसे चेक कर लेते हैं बैलेंस शीट में जाके कि क्या हमने जो ledger बनाया क्या हमारा बैलेंस शीट बिल्कुल सही है। इंटर बटन प्रेस करेंगे तो जैसे ही हमने इंटर बटन प्रेस किया हमारे सामने जो टोटल बैलेंस शीट है वो इकतालीस लाख छब्बीस हज़ार का है और डिफरेंस इन ओपनिंग बैलेंस में जो है वो दो लाख जो है वो दिख रहे हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे नोट्स पे लिखा है। तो हमने यहाँ पर जो है वो ledger बनाना सीखा कि टैली में ledger कैसे क्रिएट किया जाता है और अल्ट सी का यूज करके ग्रुप कैसे बनाया जाता है।
तो अब हम दोस्तों कुछ ट्रांजैक्शन पास करेंगे टेली में और ट्रांजैक्शन को पास करके देखते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम इसके बटन प्रेस करके पीछे आएंगे और हम आएंगे यहाँ पे ट्रांजैक्शन वाले ऑप्शन पे। अब हम यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक है अकाउंटिंग वाउचर और एक है इन्वेंट्री वाउचर। तो हमने जो है अकाउंट इन्फो से लेजर बनाया और उस लेजर से रिलेटेड जो भी ट्रांजैक्शन होगा वो हम पास करेंगे अकाउंटिंग वाउचर से। अभी हम इन्वेंट्री इन्फो और इन्वेंट्री वाले वाउचर पे बाद पे आएंगे नेक्स्ट क्लास में। फिलहाल हम यहाँ पर अकाउंटिंग वाउचर में आएंगे और इंटर बटन प्रेस करेंगे। जैसे ही हमने इंटर बटन प्रेस किया, हमने Day 1 में ही बताया था कि जब भी हम टेली में पेमेंट या रिसिप्ट या कॉन्ट्रा या जर्नल का एंट्री करेंगे तो एंट्री शुरू में जो है वो सिंगल एंट्री शो करेगा, यहाँ पर डबल एंट्री सिस्टम नहीं शो करेगा। सिंगल मतलब ये सिंगल लेजर में बनेगा बुक कीपिंग। तो हमें यहाँ क्या चाहिए, डबल एंट्री सिस्टम, यानी कि एक ऑप्शन डेबिट का चाहिए और एक ऑप्शन क्रेडिट का चाहिए होगा। तो उस ऑप्शन को लाने के लिए टेली में हम F12 बटन प्रेस करते हैं। तो जैसे ही हम टेली में जो है वो F12 बटन प्रेस करेंगे, हमारे सामने जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। अब इस ऑप्शन पे जाके आप यहाँ देखिए एक ऑप्शन होगा यूज़ सिंगल एंट्री, इसे हम कर देंगे नो और आगे बढ़ेंगे। और एक ऑप्शन होगा यूज़ क्रेडिट एंड डेबिट, इस ऑप्शन को हम कर देंगे यस और इसे हम आगे बढ़ के सेव कर लेंगे। इस ऑप्शन को हमने जैसे ही सेव किया हमारे सामने डेबिट का ऑप्शन आ गया। दो ऑप्शन है, यहाँ ऑटोमेटिकली क्रेडिट हो जाएगा या हम अपने से कर देंगे फर्स्ट टाइम। तो चलिए हमने यहाँ पे पेमेंट वाला वाउचर ओपन कर लिया है। दोस्तों अब टेली में याद रखने वाला खास बात यह है कि हर एक वाउचर का अपना एक शॉर्टकट की है। जैसे कि अगर आप पेमेंट बटन का चुनाव कर रहे हैं तो उसके लिए शॉर्टकट की F5 है। आप राइट हैंड साइड जो लिस्ट बना हुआ है उस लिस्ट पे देख सकते हैं कि पेमेंट के लिए F5 बटन, रिसिप्ट के लिए F6 बटन, जर्नल के लिए F7 बटन और कॉन्ट्रा के लिए F4 बटन है। आइए हम एक बार नोट्स को देख लेते हैं। हमने यहाँ पर कुछ ट्रांजैक्शन जो है वो लिख रखे हैं। जैसे कि पहला ट्रांजैक्शन है पेड आउटस्टैंडिंग सैलरी, ठीक है, फ्रॉम सिटी बैंक से, यानी कि हमारा जो भी बकाया सैलरी है वो हमने सिटी बैंक से पेमेंट करना है, ठीक है। और ये गोल्डन रूल के आधार पे मैच होता है कि नहीं उसे भी हम चेक करेंगे, ठीक है। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने गोल्डन रूल के बारे में जिक्र किया था तो ऊपर आई बटन में लिंक है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो सिटी बैंक, बैंक क्या होगा, तो बैंक मेरा जो है वो पर्सनल अकाउंट के श्रेणी में आता है और पर्सनल अकाउंट्स में जिसके पास से कोई सामान घटता है अगर तो वो होता है क्रेडिट। तो अगर सिटी बैंक क्रेडिट होगा तो ऑलरेडी ये सैलरी डेबिट होगा। डेबिट इसलिए होगा क्योंकि आउटस्टैंडिंग सैलरी मेरे लिए खर्च है और जो भी खर्च होगा वो किसके श्रेणी में आएगा, तो वो नॉमिनल अकाउंट में आएगा और किसी भी तरह का जो खर्च होगा वो नॉमिनल में डेबिट होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा आउटस्टैंडिंग सैलरी अकाउंट डेबिट और सिटी बैंक अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट। तो जिस अगर आपका इस थ्योरी को अच्छे से समझ जाएंगे तो एंट्री आपके लिए जो है आसान हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले पेमेंट में कौन सा ऑप्शन आया है, तो पेमेंट में पहले आता है डेबिट का ऑप्शन आया हुआ है। तो डेबिट में हम क्या भरेंगे, तो ओएस सैलरी भरेंगे, जो कि हमने पहले से इसका ledger बना रखा है। तो हम सीधा आएंगे ओएस सैलरी और इंटर बटन प्रेस करेंगे। जैसे ही हमने इंटर बटन को प्रेस किया, आप यहाँ देख सकते हैं कितना बकाया सैलरी देना था हमें, तो टोटल अट्ठाईस हज़ार देना था। तो हमने यहाँ पर पूरा पेमेंट कर देना है अट्ठाईस हज़ार। जैसे ही हमने अट्ठाईस हज़ार यहाँ पर फिलअप किया, आप देख सकते हैं अब मेरा कोई किसी भी तरह का कोई लाइबिलिटी नहीं रहा, अब ये बिल्कुल जीरो हो गया है। और यहाँ पे कर्सर चूँकि ब्लिंक कर रहा है तो इसे हम जो है वो डी को जो है वो सी में कन्वर्ट करके इंटर करेंगे। तो एक ऑप्शन डेबिट का हो गया और अब की बार जो है ऑप्शन जो है वो क्रेडिट का हो गया। ये फर्स्ट टाइम करना पड़ता है, ठीक है, बार बार ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप आगे आप सब खुद ही समझ जाएंगे। तो चलिए ओएस सैलरी कहाँ से देना है, तो इसे हमें देना है सिटी बैंक से। तो हम सिटी बैंक के ऑप्शन का चुनाव करेंगे। सिटी बैंक में हमारा कितना अमाउंट पहले से था, तो सिटी बैंक में जो है हमारे पास टोटल आठ लाख रुपया था, जिसमें से अट्ठाईस हज़ार अभी घट गया ओएस सैलरी के लिए, तो टोटल कितना लास्ट बचा मेरे पास, सात लाख बहत्तर हज़ार। तो अब इस एंट्री को आपको यहाँ पे सेव कर देना है। अभी यहाँ पर एक ऑप्शन है, ठीक है, इस इसकी जगह पे आपको क्या करना है, चेक नंबर फिलअप करना है, जो कि हमने नोट्स पे यहाँ पे लिख रखा है। ये चेक नंबर है, आप चाहे तो फिल कर सकते हैं या फिर उसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इस एंट्री को हम सेव करेंगे। सेव करने से पहले यहाँ पर कुछ ऑप्शन है, इसका नाम होता है नरेशन। नरेशन में हम क्या लिखते हैं टैली में, तो नरेशन में हम इससे इस ट्रांजैक्शन से रिलेटेड हिंट जो होगा वो हम लिखते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर ओएस सैलरी पेमेंट किया, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं पेड ओएस सैलरी, ठीक है। तो इसे ही हम कहते हैं नरेशन, मतलब कि हिंट। अब हम इस एंट्री को इंटर मार के एक्सेप्ट करके सेव कर लेते हैं। अभी हमारा एक एंट्री सेव हो गया, ठीक है। अब जो नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है वो है clear outstanding rent from Allahabad bank, यानी कि जो भी मेरा आउटस्टैंडिंग रेंट है पूरा का पूरा इलाहाबाद बैंक से पेमेंट करना है। तो चलिए, चूंकि ये भी पेमेंट है तो इसे हम तो यहाँ पर ओएस रेंट का ledger बना हुआ है, हम इसे चूज करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कितना दिखा रहा है, तो बारह हज़ार का है, तो यहाँ हम बारह हज़ार फिल कर देंगे। और ये देना कहाँ से है, तो ये हमें देना है इलाहाबाद बैंक से, तो यहाँ पर हम जो है वो इलाहाबाद बैंक ऑप्शन का चुनाव करेंगे। और यहाँ पर भी जो है इंस्टॉलमेंट नंबर डालने का आया, तो यहाँ हम चेक नंबर डाल सकते हैं। और यहाँ नरेशन, नरेशन को चाहे तो आप लिख सकते हैं, चाहे तो इसको ऐसे छोड़ के अब हम इस एंट्री को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हमने दो एंट्री किया। अब हमें ये चेक करना है कि हमने ये जो दो एंट्री किया है ये कहाँ पे स्टोर होके रहेगा, तो हम इसे भी चेक कर सकते हैं टैली में बिल्कुल आसानी से। इसके लिए क्या करना होगा, हमें पीछे लौटना होगा इसके बटन प्रेस करके।
और गेटवे ऑफ टैली में आने के बाद हम यहाँ से जाएंगे डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे और इंटर करेंगे और जो भी हमने ट्रांजैक्शन पास किया है उसे देखने के लिए हम डे बुक वाले ऑप्शन पे जाके इंटर बटन प्रेस करेंगे और जो भी एंट्री है, जो भी ट्रांजैक्शन हुआ है वो यहाँ पे शो करेगा। तो हमने एक ट्रांजैक्शन ओ एस सैलरी का पास किया है और एक ओ एस रेंट का, जो कि यहाँ पर वोचर नंबर वन और वोचर नंबर टू करके आपके सामने शो हो रहा है। इस प्रकार से जो है वो आप सभी एंट्री को देख सकते हैं, डिस्प्ले डे बुक से चेक कर सकते हैं। अब हम वापस से अकाउंटिंग वोचर में आते हैं और नेक्स्ट एंट्री को करते हैं, जो कि है paid one thousand in cash for repairing of machinery. मतलब मशीन के रिपेयरिंग में आपने एक हज़ार रुपया पेड किया है कैश में। तो इसका एंट्री भी पेमेंट वोचर में होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन पे ही लिखा हुआ है कि पेमेंट करना है आपको, पेड, पेड माने पेमेंट, ठीक है। तो चलिए हम एक हज़ार रुपया मशीन के लिए जो है वो करेंगे, तो खर्च हुआ ए, एक हज़ार रुपया। तो यहाँ पर हम एक लेज़र बनाएंगे और हमने पहले ही जिक्र किया था कि टैली में कोई सा भी ग्रुप हो या कोई सा भी लेज़र हो, बनाने के लिए हम अल्ट के साथ सी बटन का प्रेस करेंगे और यहाँ पर भी हम वही करेंगे। हम जैसे ही यहाँ पर अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे, हमारे सामने लेजर क्रिएशन का एक बॉक्स आ जाएगा। तो यहाँ हमें लिख देना है रिपेयरिंग, रिपेयरिंग ऑफ मशीनरी, चूँकि मशीन के रिपेयरिंग में खर्च करने वाले हैं एक हज़ार, तो इसका जो अंडर होगा क्या होगा, तो मशीन को बनाना मेरे लिए क्या होगा, तो मशीन को बनाना मेरे लिए खर्च होता है, ठीक है। तो इसे हम डालेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर, ठीक है। और इनडायरेक्ट एक्सपेंस करने के बाद हम एक्सेप्ट कर लेंगे इस एंट्री को। तो ऑलरेडी रिपेयरिंग ऑफ मशीनरी का लेजर बन चुका है। अब सीधा हम इसके लिए वन थाउजेंड डाल के पेमेंट करते हैं और ये पेमेंट चूँकि कैश में करना था तो हम यहाँ पर हम कैश वाले ऑप्शन को चुनेंगे। तो आपने देखा कि कैश मेरे पास पहले छिहत्तर हज़ार का था, अभी हमने एक हज़ार पेमेंट किया तो अभी ये कितना बचेगा हमारे पास, पचहत्तर हज़ार। तो चलिए हम इस एंट्री को भी सेव कर लेते हैं। अब हम नेक्स्ट एंट्री को पास करेंगे जो कि मेरा है advance payment made to marketing person for tour one thousand rupees on cash. मतलब हम मार्केटिंग पर्सन को एक हज़ार रुपया पेड कर रहे हैं फॉर टूर के लिए इन कैश में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो चूँकि पैसा मेरा टूर एक्सपेंस के लिए जाएगा तो इसके लिए हम अल्ट सी से एक लेजर बना लेंगे, चूँकि यहाँ पर टूर का कोई सा भी लेजर हमने पहले बना के नहीं रखा है। तो यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और करेंगे एडवांस फॉर टूर। अब हम इसके अंडर भरेंगे लोन एंड एडवांस, चूँकि किसी भी तरह का एडवांस होता है, ठीक है, तो उसके अंडर हम भरते हैं लोन एंड एडवांस, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम लोन एंड एडवांस ऑप्शन का चुनाव करेंगे और इस एंट्री को सेव कर लेंगे। अब हम यहाँ क्या करेंगे कि लोन एंड एडवांस में वन थाउजेंड का पेमेंट करेंगे और वो भी कैश में, तो इसके लिए हम कैश ऑप्शन का यहाँ पे चुनाव करेंगे और चुनाव करने के बाद हम इस एंट्री को हम सेव कर लेंगे।
इसके बाद जो नेक्स्ट एंट्री होगा वो नेक्स्ट एंट्री है receive commission in cash of rupees thirty eight thousand from J B L limited से, ठीक है। यानी कि हम कुछ कैश जो है वो हम रिसीव कर रहे हैं, ठीक है, वो भी कमीशन के रूप में, और वो पैसा दे कौन रहा है, तो जे बी एल लिमिटेड दे रहा है। तो जे बी एल लिमिटेड जो है वो चूँकि हमें कैश पे कर दिया है तो हम एंट्री कैश में करेंगे, इसका नाम यहाँ पे नहीं आएगा। तो यहाँ पर इस एंट्री पे हम ध्यान देंगे कि हम रिसीव क्या कर रहे हैं। तो रिसीव हम कर रहे हैं कैश, तो कैश किस अकाउंट में आएगा, तो कैश आएगा रियल अकाउंट में, और रियल अकाउंट में कोई भी चीज़ अगर आपके पास बढ़ता है तो उसका एंट्री डेबिट साइड होता है। तो यहाँ पर कैश थर्टी एट थाउजेंड बढ़ रहा है तो क्या हो जाएगा, कैश अकाउंट हो जाएगा डेबिट थर्टी एट थाउजेंड। और आ क्या रहा है, तो कमीशन। कमीशन चूँकि एक तरह का इनकम होता है, कमीशन आना एक इनकम होता है, और चूँकि ये इनकम है तो ये किस अकाउंट के श्रेणी में आएगा, तो ये आएगा नॉमिनल अकाउंट के श्रेणी में। और नॉमिनल अकाउंट में अगर किसी भी तरह का इनकम होता है तो उसका एंट्री होता है क्रेडिट साइड। तो इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, तो कैश अकाउंट डेबिट और कमीशन रिसीव अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट। तो चलिए हम इस एंट्री को पास करते हैं। तो इसके लिए हम एफ सिक्स बटन का चुनाव करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर एफ सिक्स बटन प्रेस करेंगे तो जो पेमेंट वाला जो वाउचर था वो अब चेंज होके हो जाएगा रिसिप्ट वाउचर। अब हम यहाँ पर रिसीव करना है और रिसिप्ट में पहले क्रेडिट वाला ऑप्शन सबसे पहले आता है। तो क्रेडिट में हमें क्या लेना है, तो क्रेडिट में हमें लेना था कमीशन रिसीव। कमीशन रिसीव का एक ledger बना लेंगे। अब हम यहाँ पर कमीशन रिसीव का जो अंडर होगा वो चूँकि कमीशन एक तरह का होता है इनकम, तो यहाँ पर हम इनडायरेक्ट इनकम ऑप्शन का चुनाव करेंगे और इसको सेव करेंगे। और कमीशन में हमें कितने रुपया रिसीव हुआ है, तो थर्टी एट थाउजेंड, तो यहाँ पर थर्टी एट थाउजेंड भर देंगे। और चूँकि ये कैश के रूप में रिसीव हुआ है तो इसका डेबिट हो जाएगा यहाँ पे कैश, तो एंट्री हो गया, एंट्री को सेव कर लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट जो है उस एंट्री पे जाएंगे। तो नेक्स्ट है हमारा the proprietor sold household furniture of rupees one lakh and paid the money into business cash. यानी कि जो मालिक है बिजनेस का, जो ओनर है, उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने अपना घर का जो कुछ फर्नीचर था वो बेच दिया है और घर से फर्नीचर बेच के जो एक लाख रुपया आया है उस एक लाख को बिजनेस में जो है इन्वेस्ट कर दिया। तो यहाँ पर हमें बिजनेस के लिए सोचना है कि बिजनेस में क्या बढ़ा, ठीक है। तो टेली एंट्री में जो है वो हम बिजनेस पे ध्यान देंगे तो बिजनेस में क्या आया, तो पैसा आया। कितना आया, तो एक लाख रुपया आया। तो एक लाख कैश आया, तो कैश क्या है, तो कैश मेरा रियल अकाउंटिंग है और रियल अकाउंटिंग में एक लाख रुपया बढ़ रहा है तो उसका एंट्री क्या होगा, डेबिट में होगा, ठीक है। तो कैश हो जाएगा डेबिट। और चूंकि मालिक अपना घर का फर्नीचर बेच के पैसा ला रहा है तो उसका एंट्री हम करेंगे उसका पूंजी, यानी कि वो अपना पूंजी बेच के पैसा ला रहा है, तो पूंजी का मतलब होता है कैपिटल, यानी कि एंट्री क्या हो जाएगा, तो इसका एंट्री हो जाएगा कैश अकाउंट डेबिट और कैपिटल अकाउंट क्रेडिट। और चूंकि ये पैसा बिजनेस में रिसीव हो रहा है इसलिए हम इसे रिसिप्ट वाउचर में ही बनाएंगे, यानी एफ सिक्स बटन प्रेस करके बनाएंगे। तो चलिए इसका एंट्री फटाफट से हम कर लेते हैं। तो क्रेडिट, क्रेडिट में हो जाएगा कैपिटल और यहाँ पे एंट्री होगा एक लाख और डेबिट हो जाएगा मेरा कैश। और इस प्रकार से इस एंट्री को भी हम सेव कर लेंगे। अब हमारे पास जो नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है वो है कि हम बोरो ले रहे हैं, यानी उधार ले रहे हैं पचास हज़ार इन केस में फ्रॉम भजन लाल से, ठीक है। तो हम भजन लाल से क्या ले रहे हैं, उधार ले रहे हैं पचास हज़ार। उधार के रूप में मेरे पास क्या आया, पचास हज़ार का कैश, यानी कैश मेरे पास बढ़ा, बिजनेस में कैश बढ़ा, तो इसका एंट्री हो जाएगा कैश अकाउंट डेबिट। और चूंकि हम उधार में ले रहे हैं और वो चुकता करना मेरा लायबिलिटी होगा, तो हम ले किससे रहे हैं, तो हम ले रहे हैं भजन लाल नाम के किसी व्यक्ति से। तो इनका नाम क्या हो जाएगा, क्योंकि इसके पास से कैश घट रहा है और चूंकि भजन लाल एक नाम है और नाम है तो ये पर्सनल अकाउंट में आएगा, और हमने सीखा है कि पर्सनल अकाउंट से अगर कोई चीज़ घटता है तो वो हो जाएगा क्रेडिट। तो इसका एंट्री हो जाएगा कैश अकाउंट डेबिट और भजन लाल अकाउंट क्रेडिट। तो चलिए इसका एंट्री भी हम यहाँ पर जल्दी से कर लेते हैं। और चूंकि ये पैसा भी मेरे पास आ रहा है तो हम इसका एंट्री भी रिसिप्ट वाउचर में ही करेंगे। तो सबसे पहला ऑप्शन है क्रेडिट का। तो यहाँ पर भजन लाल का चूंकि मेरे पास लेज़र बना हुआ पहले से नहीं है, तो यहाँ पर हम अल्ट सी बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम भजन लाल का एक लेज़र बना लेंगे। और हमने इससे लिया है पचास हज़ार और इसका एंट्री हम करेंगे ऑन अकाउंट, ठीक है। और मेरे पास आया है कैश, ठीक है। तो इसका एंट्री हम कैश में करके इस एंट्री को सेव करेंगे। अब हम नेक्स्ट जो ट्रांजैक्शन होगा उस पे आएंगे। तो यहाँ पे है कि paid landlord rupees six thousand for rent, one third of the premises is occupied for his own residence, यानी कि हमें लैंडलॉर्ड को टोटल पे करना है सिक्स थाउजेंड, लेकिन उस सिक्स थाउजेंड का जो एक तिहाई होगा वन थर्ड यानी कि दो हज़ार, वो जो ओनर है बिजनेस का उसका पर्सनल घर के लिए भी पेड होना है, ठीक है। यानी कि टोटल में हम लैंडलॉर्ड को सिक्स छः हज़ार दे रहे हैं, जिसमें से दो हज़ार उसका पर्सनल घर के लिए और चार हज़ार ऑफिस का रेंट है। यानी कि कहने का मतलब है कि हो सकता है कि जिस बिल्डिंग पे हमारा बिजनेस है उसी के बिल्डिंग पे हमारा घर भी होगा। तो कुल मिला के यहाँ टोटल में छः सिक्स थाउजेंड पे करना है। तो चलिए इस एंट्री को भी हम पास करेंगे। तो यहाँ पर हमने देखा है क्योंकि बिजनेस के लिए मात्र चार हज़ार रुपया पे हो रहा है और दो हज़ार पर्सनल के लिए हो रहा है, टोटल में सिक्स थाउजेंड हो रहा है, छः हज़ार हो रहा है। तो ये जो दो हज़ार जो मालिक के घर के लिए होगा इसे हम ड्राइंग के आ, में एंट्री करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमने पहले सीखा है, ठीक है, कि मालिक के लिए किसी भी तरह का खर्च होगा पर्सनल अगर बिजनेस से तो उसका एंट्री जो है वो हम ड्राइंग में करते हैं। तो चलिए हम इस एंट्री को करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम पेमेंट वाउचर लेंगे यहाँ पे। तो एफ आई बटन प्रेस करके पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ गए। अभी हम क्या करेंगे, तो इसके लिए हम बनाएंगे रेंट। रेंट का मेरे कोई ledger बना हुआ पहले से नहीं है, तो इसे भी हम अल्ट सी से एक बना लेते हैं रेंट का। और रेंट मेरे लिए क्या होगा, तो रेंट मेरे लिए है खर्च, तो इसे हम करेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंस और रेंट में डाल देंगे फोर थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद चूँकि हमें यहाँ दो एंट्री तीन करना पड़ेगा, एक रेंट के लिए, एक ड्राइंग के लिए और फिर कैश क्रेडिट के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले रेंट चूँकि मेरा खर्च है तो डेबिट होगा। इसके बाद ड्राइंग, ये भी मेरा खर्च हो गया है बिजनेस से, तो उसका एंट्री भी यहाँ पे डेबिट में होगा। और चूँकि ड्राइंग का कोई सा भी ledger नहीं है तो फिर से एक बार हम अल्ट सी बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे ड्राइंग का एक ledger बनाएंगे। और ड्राइंग जो होगा इसके अंदर होगा कैपिटल अकाउंट। ये हमेशा आप याद रखेंगे कि किसी भी तरह का कोई ड्राइंग हो तो वो कैपिटल अकाउंट के अंदर होगा। तो हमने यहाँ पर ड्राइंग बना दिया और ड्राइंग में डाल देते हैं यहाँ पर दो हज़ार। तो चार हज़ार और दो हज़ार टोटल हो गए छः हज़ार। तो हमने यहाँ पर कैश से पेमेंट जो किया है लैंडलॉर्ड को वो छः हज़ार ही किया है। तो ये था इसका आंसर कि वन थर्ड यानी कि छः हज़ार का एक तिहाई यानी दो हज़ार उसका पर्सनल खर्च के लिए जा रहा है, तो वो उसका एंट्री हमने यहाँ पर ड्राइंग में कर लिया। अब हम इस एंट्री को सेव कर लेंगे। तो अब हम इसका रिजल्ट चेक करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे लिख के रखा है कि इस एंट्री को पास करने के बाद हमारा जो बैलेंस शीट होना चाहिए वो बयालीस लाख, ठीक है, और यहाँ पर सिक्सटी सेवन थाउजेंड होना चाहिए और जो नेट प्रॉफिट होगा वो थर्टी थ्री थाउजेंड का होना चाहिए। तो चलिए अब हम यहाँ पर बैलेंस शीट चेक करेंगे। तो बैलेंस शीट चेक करने के लिए हम यहाँ पर बैक आएंगे एस्केप बटन से, और बैक आने के बाद हम यहाँ पर आएंगे रिपोर्ट, और रिपोर्ट में बैलेंस शीट वाले ऑप्शन को इंटर करेंगे। तो जैसे ही हमने बैलेंस शीट पे इंटर किया, हमारा जो आंसर है वो forty two thousand sixty seven sorry forty two lakh sixty seven thousand का जो टोटल है बैलेंस, और जो नेट प्रॉफिट होगा वो यहाँ पर थर्टी थ्री थाउजेंड दिखा रहा है। तो कुल मिला के हमने अभी जो एंट्री किया वो मैंने आपको यहाँ पे नोट्स के साथ और इसको जो टैली के साथ मैंने मैच करके आपको दिखाया, ठीक है। तो दोस्तों आज हम के लेसन में हमने सीखा कि हम टैली कैसे ओपन करेंगे और कंपनी कैसे क्रिएट होगा, साथ ही साथ ledger का एंट्री कैसे करेंगे, ledger क्या है और कुछ ट्रांजैक्शन को भी हमने पास किया। तो हमने सीखा कि payment transaction कैसे पास किया जाता है, रिसिप्ट ट्रांजैक्शन कैसे पास किया जाता है।
और बैलेंस शीट कैसे देखा जाता है और साथ ही साथ किए हुए एंट्री को कैसे देखा जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर अब अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप नीचे सब्सक्राइबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाला जो लेसन का वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है। और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही साथ आपके कुछ कमेंट होंगे तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख दें। तो दोस्तों आज के लिए फिर इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।